एक गांव में रमेश और राजेश नाम के दो भाई रहा करते थे। उनका गांव में एक बड़ा सा ढाबा था। बड़ा भाई राजेश बहुत ही स्वार्थी और बेईमान किस्म का आदमी था। वहीं छोटा भाई रमेश कम पढ़ा लिखा लेकिन ईमानदार और सीधा किस्म का आदमी था। रमेश की हाल ही में शादी हुई थी और उसकी पत्नी मेघना शाकाहारी थी और वह मांस मछली नहीं खाती थी, लेकिन रमेश को मटन बहुत ही पसंद था।
मेघना, मैं जानता हूँ कि तुम शाकाहारी हो और तुम मांस मछली नहीं खाती, लेकिन तुम मेरे लिए मटन तो बना ही सकती हो।
ठीक है, मैंने कभी बनाया तो नहीं है, लेकिन मैं बना सकती हूँ। बड़े भाई राजेश की पत्नी रमेश और मेघना को बिल्कुल भी पसंद नहीं करती थी, लेकिन उसकी सास के जिंदा रहने के कारण वह उन्हें कुछ नहीं बोल पाती थी। एक दिन रमेश की माँ अचानक चल बसी और उसके जाते ही घर में कलेश शुरू हो गए।
माँ के वजह से इस नल्ले रमेश को मैं पाल रहा था, अब माँ तो रही नहीं, अब इसे निकालने का समय आ गया है।
सही कहा जी, काम वाम तो इसे आता नहीं है, मुफ्त के पैसे लेता है और रोटियां तोड़ता रहता है। रमेश कम पढ़ा लिखा था, जिसकी वजह से उसे हिसाब किताब नहीं आता था। राजेश उसे ढाबे पे काम करवाता था और सारे हिसाब किताब खुद करता था और उसके सारे पैसे वह खुद हड़प लेता था। राजेश शुरू से ही रमेश को घर और जायदाद से बेदखल करना चाहता था, लेकिन माँ के जिंदा रहने के कारण वह ऐसा नहीं कर सका। लेकिन अब माँ तो रही नहीं।
रमेश, चल अपना बोरिया बिस्तर उठा और निकल जा यहाँ से, ये घर अब तेरा नहीं है। लेकिन मैं कहाँ जाऊँगा भैया, आप हमें ऐसे मत निकालिए। तुझे जहाँ जाना है जा, लेकिन मेरे घर से निकल जा। अब इस घर में तुझे और तेरी बीवी को जगह नहीं मिलेगी।
मेघना रोते हुए अपनी बड़ी जेठानी के पैरों में गिर जाती है। नहीं दीदी, हमें घर से नहीं निकालिए, हमारी अभी अभी तो शादी हुई है, हम आखिर कहाँ जाएंगे? अच्छा, तो इस अनपढ़ गंवार से शादी ही क्यों की? इसे आता ही क्या है, मुफ्त की रोटियां तोड़ता रहता है और महीने के पैसे भी लेता है। निकल जाओ हमारे घर से। दोनों पति पत्नी ने मिलकर रमेश और मेघना को घर से बाहर निकाल दिया और मेघना को अपनी कुछ फटी पुरानियां साड़ियां दे दी और खाना बनाने के लिए बस एक हांडी और एक चम्मच दे दिया। अरे दीदी, हम सिर्फ एक हांडी और एक चम्मच से कैसे खाना बनाकर खाएंगे? हमें कुछ और भी दे दीजिए। अरे जाना, ऐसे भी तुझे क्या मिल जाएंगे जो तुझे बहुत सारे बर्तन चाहिए। खाना तो तुझे सूखे चावल और प्याज ही हैं, जा निकल यहाँ से। एक हांडी में इंसान क्या क्या बना सकता है, शायद राजेश की पत्नी को यह बात पता नहीं थी। अगर उसे पता होती तो वह शायद एक हांडी भी ना देती। दोनों को जो भी मिला वह समेट कर अपने नए घर की तलाश के लिए निकल गए।
मेघना, मुझे माफ़ कर दो, मेरी वजह से तुम्हें शादी के बाद ही ऐसा दुख काटने को मिल रहा है।
इसमें आपकी क्या गलती है जी? आपको थोड़े ही न पता था कि आपके बड़े भाई और भाभी आपके साथ ऐसा कुछ करने वाले हैं।
असल में गलती मेरी ही है। मैं बचपन से ही बाल बुद्धि था। मैंने पढ़ाई लिखाई में मन नहीं लगाया। भैया मुझे हमेशा ही डांटते थे, लेकिन माँ ही मुझसे प्यार करती थी। लेकिन अब माँ नहीं रही तो ये सब हो रहा है।
कोई बात नहीं, आप चिंता मत करिए, हम दोनों मिलकर अब सब कुछ ठीक कर लेंगे।
लेकिन मेघना, हम कैसे वापस सब कुछ ठीक करेंगे? ना तो मेरे पास पैसे हैं और ना ही हमारे पास रहने को घर है। आखिर सब कुछ कैसे ठीक होगा? मुझे तो कुछ समझ ही नहीं आ रहा।
कोई बात नहीं, हम फुटपाथ पर रह लेंगे। फुटपाथ पे बहुत सारे लोग रहते हैं, हम भी रह लेंगे। मेघना ने लकड़ी और साड़ी से एक तंबू बना लिया और दोनों उसमें रहने लगे। अगले दिन दोनों पति पत्नी भीख मांगने लगे।
भगवान के नाम पर कुछ दे दो साहब, भगवान आपका भला करेंगे।
हम बहुत गरीब हैं साहब, पैसे दे दो साहब। दोनों जवान पति पत्नी को भीख मांगते हुए देखकर लोग कहने लगे,
ये देखो, ये देखो, दोनों जवान पति पत्नी भीख मांग रहे। क्यों बे, तू कोई काम क्यों नहीं करता? दोनों हाथ पैर सलामत है दोनों के, फिर भी भीख मांग रहे। जगह काम कर कुछ।
हमें काम कौन देगा साहब? अगर ऐसी बात है तो आप ही हमें काम दे दीजिए, हम काम करने के लिए तैयार हैं।
नहीं नहीं, मेरे पास काम नहीं है। अगर तुम्हें काम चाहिए तो तुम खुद से काम ढूंढो, बैठे बैठा काम थोड़ी मिलेगा।
गरीब के लिए बोलने को तो सब बोलते हैं, लेकिन बात जब मदद करने की आती है तो कोई नहीं करता। वह आदमी वहां से चला जाता है, लेकिन मेघना और रमेश को तो अपना पेट पालना था। पास ही में एक सुबोध नाम का भिखारी रहता था, जिससे उनकी दोस्ती हो जाती है।
अरे भैया और दीदी जी, भीख ऐसे ही नहीं मिलती। भीख मांगने के लिए थोड़ा एक्टिंग करना पड़ता है, थोड़े भाव बनाने पड़ते हैं, तब जाके दो रुपए कमाते हैं। अच्छा ठीक है, मुझे तो कभी भीख मांगने का नौबत ही नहीं आया, लेकिन अब तुम जैसा कहोगे मैं वैसा ही करूँगा।
अगले दिन सुबोध ने जैसा बताया वैसे ही रमेश ने अंधे बनने का एक्टिंग करके पूरे सौ रुपए कमाया।
अरे वासुबोध, तू तो बड़ा ही स्मार्ट निकला। तेरे वजह से आज हमें इतने सारे पैसे मिल गए। बता तुझे क्या खाना है, आज मैं तुझे बनाकर खिलाऊंगी।
मैंने बहुत दिनों से मटन नहीं खाया है, मुझे मटन बहुत ही पसंद है। हाँ हाँ, मैंने भी बहुत दिनों से मटन नहीं खाया। मैं मटन लेकर आता हूँ, तुम बना देना।
लेकिन कुकर नहीं है। अच्छा कोई बात नहीं, आप मटन लेकर आइए, मैं कोई जुगाड़ लगाती हूँ। रमेश एक किलो मटन लेकर आया। मेघना हांडी चूल्हे पर चढ़ा देती है और उसमें मटन बनाने लगती है।
अरे मेघना, लेकिन इस हांडी में मटन कैसे बनेगा?
पता तो मुझे भी नहीं है, लेकिन और कुछ है ही नहीं, तो कोशिश इसी में करती हूँ। मेघना ने उसी में हल्दी, लहसुन, प्याज, सरसों का तेल सब कुछ मिलाकर और धीमी आंच पर पकाने लगी। काफ़ी देर मटन पकने के बाद उसमें से इतनी अच्छी सुगंध आने लगी कि मेघना का मन भी ललच गया। अरे वाह, मैंने ज़िंदगी में पहली बार मटन बनाई है और इसकी इतनी अच्छी खुशबू आ रही है।
आज तुम भी खाकर देख लो मेघना, वैसे भी और कुछ खाने के लिए है ही नहीं।
मेघना ने जल्दी जल्दी मटन थाली में परोसा और तीनों मिलकर मटन खाने लगे।
अरे वाह मेघना, तुमने तो बहुत ही अच्छा मटन बनाया है। मैंने तो आज तक ऐसा मटन नहीं खाया। आखिरकार हांडी में भी कोई ऐसा स्वादिष्ट मटन कैसे बना सकता है? हाँ मेघना दीदी, आपने तो सच में बहुत अच्छा मटन बनाया है। मैंने भी ऐसा मटन नहीं खाया। हम तो इसे बेचकर अमीर बन जाएंगे।
अरे वाह सुबोध, तुमने तो बहुत अच्छा आइडिया दिया है। हम इसका व्यापार कर सकते हैं और बेचकर बहुत सारे पैसे कमा सकते हैं।
हाँ, लोग साधारण मटन खाते खाते बोर हो गए हैं। लोगों को यह handi mutton बहुत ही पसंद आएगा और हम उससे अच्छे पैसे कमा लेंगे। लेकिन ये व्यापार शुरू करने में तो बहुत पैसे लगेंगे और हमारे पास तो इतने पैसे नहीं हैं। हम कैसे शुरू करेंगे? अरे आप पैसों की चिंता मत कीजिए, मैंने भीख मांग मांग कर बहुत सारी पूंजी इकट्ठा कर रखी है। अगर आप कहो तो मैं उसको आपके में लगाने के लिए तैयार हूँ। बस आप मुझे अपना पार्टनर बना लेना।
इस तरह वह तीनों मिलकर फुटपाथ पर ही handi mutton बेचने लगते हैं। उनके handi mutton खाने के लिए लोग दूर दूर से आते हैं और एक महीने बाद ही वह तीनों मिलकर खूब सारे पैसे इकट्ठे कर लेते हैं और वह खुद का अपना घर ले लेते हैं। और उधर राजेश के ढाबे पे रमेश के ना रहने के कारण, राजेश के बुरे बर्ताव के वजह से, ग्राहकों को ना संभालने के कारण उसका ढाबा बंद हो जाता है।